हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टो मैं चैनल कैसे हैं आप सब उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे आज के वीडियो में हम बेकार पड़ी ब्लाउस पीस से इस तरीके के मार्केट में मिलने वाले महंगे लंच बैक को हम घर पर ही बना के रेडी करेंगे और आज का ये जो बैग हम बनाने वाले हैं इसको आप ऐस लंच बैग भी यूज कर सकते हैं हैं चोटा मोटा समान आप इस पे रख सकते हैं ट्रवलिंग पे ये आपके बहुत ही काम आएगा तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगेगी तो प्लीज आप वीडियो को जादा से जादा लाइक करिएगा वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर के साथ जादा से जादा शियर करिएगा तो यहाँ पे देखिए मेरे पा की तरफ अस्तर के लिए हम कोई भी पुराना कपड़ा यूज कर सकते हैं और वीज में हमने प्लास्टिक की बोरी रखी है और उपर हमारा देखिए यह ब्लाउस पीस का कपड़ा है अब सबसे पहले इसके बीज बीज पे सिलाई लगा के इसको हम देखे कुल्ट करेंगे इस करना है अब यह देखे इस तरीके से मैंने फोल्ड कर लिया है इसको लंबाई की तरफ से अब किसी वी एक तरफ दोनों साइडों में से किसी वी एक तरफ देखिए हम चार इंच पे इस तरीके से निशान लगाएंगे किनारे पे तो यह देखिए बहुत ही आराम से में और फिर यहाँ से देखिए हमको cutting करना है यह 30 ग 5 इंज की तरफ से यहाँ से देखिए किनारे से हमको ऐसे cutting करना है तो यहाँ पे देखिए यह थोड़ा समझ में आ तो आप वीडियो को थोड़ा आंगे पीछे कर के देख सकते हैं जिससे कि आपको अराम से समझ पे आ अब यह जो cutting हमारी निकल रही है कपड़ों की तो इनको भी हम फेकेंगे नहीं इनसे हम pocket बना के ready करेंगे अब इस तरीके से देखिए इसको पलटेंगे और फिर यहां पे भी हम यह देखिए इस तरीके से हम cutting कर लेंगे तो इस तरीके से आसानी से cutting हो जाती है आप चाहें त तो दोनों तरब पहले निशान लगाके भी सेम तरीके से cutting कर सकते हैं या फिर आप इस तरीके से कपड़े को पलटके भी बराबर से निशान लगाके यह देखिए इस तरीके से भी आपकी cutting हो जाएगी और साइडों से यह जो कपड़ा हमारा जो निकल रहा है cutting का उसको हम लेंगे और फिर हम pocket बनाएंगे तो यह देखिए इस तरीके से हमारी cutting हो गई है अभी जो cutting निकली है इनको इस तरीके से देखिए जोड के हमको ready करना है तो यहाँ पर देखिए इनको हम जोड लेंगे पहले और यह जो हमने cutting की है तो वो कुछ इस तरीके से देखिए यह ready हुआ है हमारा cutting होने के बाद, तो इसी तरीके से देखिए, हमको cutting करक crít करना है, और महींत ही आसान तरीके से हम back बनाएंगे. अब इस तरीके से देखिए, fold करते हुए, यहाँ पे, किनारे पे, हमको हलकी हलकी, देखिए, गोलाई देना है, दोनों तरब, तो यह जो गुलाई हम देंगे तो यहाँ पे देखिए ध्यान रखना है कि दोनों तरफ जो गुलाई हम देंगे वो बराबर से हमको देना है ये देखिए दोनों तरफ मैंने एक इंच पे ये गोलाई दी है और यहाँ पे इस तरीके से देखिए इसकी हम कटिंग कर लेंगे तो दोनों तरफ देखिए round shape मैंने दे दिया है अब इनको देखिए यहाँ पे मैंने जोड़के 6 इंच इसकी चोड़ाई है और 8 इंच यह जो pocket है इनकी लंबाई है अब इस तरीके से देखिए दोनों को बराबर से रखते हुए हमको shopping bag cut कर लेना है आपके पास shopping bag नहीं है त इनको हमने जोड़के ready किया है अब यहाँ पे देखिए friends इनको किस तरीके से लगाना है तो सबसे पहले तो एक पे देखिए हम chain लगाके ready करेंगे तो यहाँ पे देखिए कपड़े के ऊपर यहाँ पे देखिए 9 इंच लंबी मैंने chain ली है और इस तरीके से देखिए एक बार हम chain को लगाके ready कर लेंगे अब इसकी ऊपर देखिए shopping bag को रखेंगे और फिर यहाँ पे देखिए हमको ना जहाँ पर हमने देखिए chain को जोड़ा है एक बार तो हम chain के ऊपर यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे shopping bag को अंदर की तरफ पलड़ते हुए यहाँ पे chain के किनारे किनारे हम एक बार टॉप सिलाई लगा लेंगे और नीचे की तरफ भी देखिए चारो तरफ हम सिलाई लगा लेंगे जिससे की यह जो धागे वगेरा हैं अंदर की तरफ जो कपड़े को हमने जोड़ के से हमारा यह pocket बनके ready होगा अब यह जो दूसरा वाला piece से देखिए तो उसके नीचे भी हमको shopping bag रखना है इस तरीके से कपड़े को उपर वाले कपड़े को मैंने उल्टा करते हुए रखा है और थोड़ी सी जगह को छोड़ते हुए देखिए इसके चारो तरफ हम सिलाई लगा लेंगे और जो थोड़ी सी जगह हमने छोड़ी है वहां से इसको पलटेंगे तो पलटने के पहले देखिए जो भी एश्ट्रा कपड़ा है उसको हम कट कर लेंगे और इसके जो corner है चारो उनको भी थोड़ा-थोड़ा कट कर लेंगे और फिर इसको देखिए इस तर ऐसे-ड्रंट्स हम यहां पर सिलाई लगा लेंगे और एक बार पुरा चारो तरफ सिलाई लगा के इसपे भी देखिए किनारे किनारे पे हम सिलाई लगा लेंगे अब यह जिस पर हमने चैन लगाई है पॉकिट पे तो यहां पे देखिए जो भी एश्टरा कपड़ा उसको हम कट कर देंगे अब इसके देखिए तीन तरफ हमको यहां पे पाइपिंग के लिए पत्य कर लेना है 2 इंच चोड़ी और देखिए तीन तरफ से देखिए सिलाई लगा लेना है और फिर इसको पलटते हुए हम piping लगा के यहाँ पे ready कर लेंगे यदि आप सिलाई वगेरा करते हैं ठोड़ी बहुत तो देखिए आपको piping जैसे blouse पे हम piping लगाते हैं तो वैसे ही यहाँ पर देखिए हमको इस तरीके से पाइपिंग लगाना है तीन तरब जिससे की जो भी धागे वगेर हैं वो बिल्कुल भी नहीं निकलेंगे तो यह देखिए इस तरीके से हम कपड़े को अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए डबल फोल्ड करते हुए हमको यहाँ पर सिलाई लगाके यह जो किनारे थी यह देखिए हमने पूरा पाइपिंग लगा लिया तो अब इनको कहाँ पर लगाना है देखिए तो सबसे पहले तो मैंने भी सेंटर निकाल लिया यहाँ पे देखिए पॉकेट का भी सेंटर और यह जो हमारा बैग है उसका भी सेंटर निकालते हुए रखना है और उपर की तरफ से देखिए मैंने दो इंच छोड़ा है और यहाँ पे देखिए हम तीन तरफ से सिलाई लगाएंगे पहले और फिर यहां पे देखिए chain की तरफ भी किनारे-किनारे सिलाई लगा के हमको इस तरीके से देखिए chain वाला pocket हमने जोड़के यहां पे ready कर लिया है तो एक तरफ हमारा एक pocket लग गया तो यह देखिए यह chain वाला है और अभी जो दूसरा वाला pocket है तो इसका भी center निकालेंगे और pocket का भी center निकालेंगे और उपर की तरफ से देखिए 2.5 इंच हमको छोड़ना है उपर की तरफ से और फिर देखिए यहां पे pocket को रखते हुए तीन तरफ से हमको सिलाई लगा लेना है तो एक pocket हमारा देखिए chain वाला है जिस पे आप छोटा मोटा जरूरी समान रख सकते हैं और एक pocket हमारा बिना chain वाला है तो इस तरीके से हमारे अंदर की तरफ दो pocket बन के ready हो जाते हैं अब यहां पे देखिए यह जो side पे जो कपड़ा है उसको इस तरीके से देखिए नाप के हमको निशान लगा लेना है तो दोनों तरफ मैंने निशान लगा लिया अब यह देखिए यहां से यहां तक हमको नापना है तो 18 इंच आरा है तो हमको 2 इंच extra कपड़े की पट्टी लेना है तो सबसे पहले तो देखिए हम हैंडल बनाने के लिए 4 इंच चोड़ी और 20 इंच लंबी मैंने पट्टी कट कर ली है ब्लाउस पीस से और बीच में देखिए 1 इंच चोड़ी हमको यहां पे shopping bag की पट्टी रखना है या फिर प्लास्टिक की बोरी की पट्टी भी आप रख सकते हैं फोर्म सीट भी आप बीच पे रखके यहां पे handle बना सकते हैं या फिर आपके पास जो readymate वाली जो strap होती है bag में लगाने वाली यदि बो पड़ी है तो आप उनको भी लगा सकते हैं handle की जगह पे तो इस तरीके से देखिए जैसे हम एक belt बनाके ready कर रहे हैं तो वैसे हम दूसरी वाली पट्टी से दूसरी belt भी बनाके ready कर लेंगे तो दो belt हमारी यहां पे बनके ready है अब इनको देखिए 20 center निकालना है पहले तो तो सबसे पहले तो देखिए एक तरफ हम 20 center निकाल लेंगे और 20 center से 1.5 inch इस तरफ और 1.5 inch इस तरफ हम नाप लेंगे और फिर यह जो निशान है उनहीं पे देखिए हमको यह जो हमने handle बनाए हैं उनको इस तरीके से रखते हुए देखिए हमको सिलाई लगाना है तो दो-तिन सिलाई लगाके देखिए मजबूती से हमको यहाँ पे इनको जोड़ना है तो यह देखिए हमने यहाँ पे एक तरफ बेल्ट लगा ली है अब दूसरी तरफ भी 20 center निकालते हुए धाई इंच इस तरफ और धाई इंच इस तरफ भी 20 center से और यह बेल्ट हम इस तरीके से देखिए जोड लेंगे तो यहाँ पे देखिए दोनों तरफ हमारे बेल्ट लगके ready हो गए हैं तो इस तरीके से देखिए बीचों 20 से 3 इंच पर हम निशान लगाएंगे और फिर यह देखिए यहां से हम इसको कटिंग कर लेंगे तो यह कटिंग कर ली अब बीच पर यहां पर मैंने देखिए चेन को जोड लिया है चेन को खोल के हम दोनों तरब दोनों पट्टी पर इस तरीके से देखि यहां पर हम चेन की ऊपर एक बार सिलाई लगा लेंगे और फिर इसको पलटके हमको देखिए टॉप सिलाई लगाना है तो दोनों पट्टी पर हम टॉप सिलाई लगा लेंगे जिससे की जो सिलाईच है वो अच्छी तरीके से बैठ जाएंगी और फ्रेंड देखिए तो यह भी बहुत ही अच्छा साइज है इस बैक के अंदर आपकी पानी की बॉटल आजाएगी थोड़ा बहुत आपका जरूरी सामान आजाएगा कपड़े वगेर आपके बच्चे हैं तो छोटा बोटा सामान आप इसके अंदर रख सकते हैं लंच बैग आप लंच बॉक्स यह देखिए पट्टी बनके रेडी है अब एक तरफ देखिए हम यह जो पट्टी हमने बनाई है तो इसको हम पहले एक तरफ से जोड़ लेंगे तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से पहले हम एक सिलाई लगाएंगे और यहाँ पे देखिए हमको पाइपिंग लगा के प और बेकार शॉपिंग बैग हम सभी लोगों के घरों पे होते ही हैं तो पहले एक तरफ हमने देखे पाइपिंग से इसको पूरा फिनिश कर लिया अब जैसे मैं देखिए पिन अप कर रही हूँ वैसे ही देखिए पहले हम इसको एक तरफ से पूरा सिलाई लगा लेंगे और दूसरी तरफ अभी हम सिलाई नहीं लगाएंगे थोड़ी सी जगह हम यहाँ पे छोड़ देंगे तो देखिए जैसे मैंने पिन अप किया सिलाई नहीं लगाएंगे और पूरा देखिए किनारे किनारे पे हमको यहाँ पे सिलाई लगा के इसको हम जोड़ लेते हैं पहले तो सिलाई हमको देखिए दिहान से लगाना है अच्छे से सिलाई लगाना है आप चाहें तो डबल सिलाई भी लगा सकते हैं तो यह देखिए इस तरीके से राउंड पे हमको धीरे-धीरे सिलाई लगा के इसको हम जोड लेंगे यहाँ पे देखिए हमने एक तरफ सिलाई लगा ली है अब यहाँ पे देखिए यह उपर की तरफ भी इस तरीके से हमको पकड़ना है और डारेक्ट हम सिलाई लगा लेंगे आप यदि अभी सिलाई सीख रहे हैं तो आप पहले पिनप कर लीजेगा फिर आप देखिए सिलाई लगाईएगा तो अभी देखिए मैंने पिनप नहीं किया है मैं सीधे डारेक्ट ही सिलाई लगा लूँगी तो इस तरीके से देखिए धीरे धीरे हम यहाँ पे सिलाई लगा के इसको पूरा कम्प्लीट कर लेंगे और एक तरफ किनारे पे अभी हम थोड़ी सी जगह छोड़ींगे तो यहाँ पे देखिए मैंने पूरा यहाँ तक सिलाई लगा के इसको रेडी कर लिया है और थोड़ी सी जगह मैं अभी यहाँ पे एक दो इंच जगह हम यहाँ पे छोड़ींगे तो इस तरीके से देखे, थोड़ी सी जगह मैंने छोड़ी है, अब इस तरीके से नापते हुए, हमको यहाँ पे पहले देखिए, यह दोनों पटी को पहले हम जोड़ लेंगे, तो इस तरीके से देखे, नाप लेना है, और फिर इस पटी को हम जोड़ लेंगे, एक सिलाई लगाके और इसको देखिए जोडने के बाद पहले हमको इसको पाइपिंग से देखिए कवर करना है पूरा जिससे कि कोई भी धागे वगेरा नहीं निकलेंगे तो यहां पे देखिए पहले हम पाइपिंग पट्टी लगा लेंगे क्योंकि देखिए फ्रंस इसके बीच में हमने प्लास्टिकी बोरी यूज की है और कुछ बोरिया ऐसी होती है जिनसे दागे वगेरा निकलते हैं तो इसको देखिए पाइपिंग से हम पूरा अच्छे से कवर कर लेंगे जिससे की कोई भी धागे वगेरा नहीं निकलेंगे और कोई देखिए पहचान भी नहीं पाएगा कि इसको हमने बेकार बोरी से बनाके रेडी किया है अब दोनों तरफ देखिए किनारों पे सिलाई लगा लेंगे तो यहां पे देखिए दोनों तरफ हमने सिलाई लगा ली अब जो भी एश्ट्रा कपड़ा है उसको हमको दे देखिये, पट्टी पेपिंग पट्टी लगा के मैंने रेडी कर लिया है और इसकी जो कॉर्झनर हैं उनको पलट के अच्छी तरीके से निकाल लेंगे और बहुत ही प्यारा सा बैग हमारा यहां पे देखिया बनके रेडी हो गया है और बहुत ही अच्छे साइज पर बनके ready हुआ है आप इसको देखिए बच्चों को lunch bag के जैसे यूज करने के लिए दे सकते हैं आप चाहें तो इसको handbag के जैसे भी यूज कर सकते हैं बहुत ही अच्छा साइज है इसका छोटी बली जो पानी की बोटल होती है वो आप इसके अंदर अराम से आजाएगी आप इसके अंदर lunch box को रख सकते हैं थोड़े बहुत कपड़े रख सकते हैं बहुत ही प्यारा सा य कमेंट करके आप जरूर बताना मुझे तो बहुत ही अच्छा लग रहा है यह बैग तो next idea है friends इसको भी मैंने बेकार blouse piece से ही बनाया है तो यह जो blouse piece था बहुत दिनों से पड़ा था अब देखिए दो piece मैंने यहां पे ready कर लिये हैं तो यह जो बड़ा वाला जो piece है इसक इसकी लंबाई है और इनको मैंने कैसे ready किया है बीच में देखिए plastic की बोरी है नीचे bear sheet का कपड़ा है उपर blouse piece है अब यह देखिए जो बड़ा वाला जो piece था जिसकी देखिए जो चोड़ाई थी 8 इंच थी और लंबाई जो थी 17 इंच थी तो इसको देखिए सबसे पह अपला है यह 8 इंच इसकी चोड़ाई है और यहां पे देखिए 17 इंच इसकी लंबाई है तो 20 center निकाल लेते हैं पहले इस तरीके से फोल्ड करते हुए 20 center निकालना है और 20 center पे इस तरीके से पहले आप अच्छे से निशान लगा लीजेगा यह जो निशान हम लगा रहा ह अब यह देखिए एक तरफ हमने इस तरीके से निशान लगा लिया और फिर यहां पे देखिए फ्रेंट्स हम इस तरफ भी हम निशान लगा लेंगे अब यहां पे देखिए इस तरीके से फोल्ड करते हुए हमको लंबाई पे भी 20 center निकाल लेना है और चोड़ाई पे भी 20 center निकाल लेना है अब यह देखिए जो दूसरा वाला जो पट्टी थी हमारी इसका भी हम 20 center निकाल लेंगे तो यह जो 20 center है वो हमको बाद पे काम पड़ेंगे तो इस तरीके से देखिए हम 20 center निकाल के निशान लगा के इनको ready रखेंगे तो दोनों piece पे मैंने 20 center निकाल लिये हैं तो इसी तरीके से देखिए हमको ready कर लेना है अब यह जो देखिए छोटी वाली जो पट्टी थी तो इस पे देखिए किसी भी एक तरफ से हमको 1.5 inch पे निशान लगाना है यह देखिए साइडों पे एक सिलाई मैंने लगा ली अब यहाँ पे देखिए किनारे पे एक सिलाई और लगा लेंगे और जो बीच वाला जो हमारा निशान है उस पे हमको सिलाई नहीं लगानी अब यह देखिए जो दोनों सिलाई हमने जो लगाई है इसके 20 से हमको cutting कर देना है यहां से देखिए इस तरीके से हम cutting कर देंगे और यहां पे देखिए फ्रेंट्स 19 इंच लंबी हमको chain लेना है अब यह जो chain है इसको देखिए कपड़े के ऊपर इस तरीके से उल्टा करते ह को रखना है और एक सिलाई हम लगा लिए है तो एक सिलाई मैंने देखिए इस तरीके से लगा लिए कैप इसको पलटते हुए अम्कुल हम WOODRUFF और और वह और्गनाइजर होते हैं, मार्केट में बहूत ही महिगे मिलते हैं और बहुत ही जल्दी देखें, खराब हो जाते हैं तो बिल्कुल नए तरीके से हम इस और्गनाइजर को बनाएंगे जिस पे आप देखें मेकप की बहुत सारी चीज़े स्टोर करके रख सकते हैं अब यह छोटी वाली जो पट्टी थी उसको देखें चैन के ऊपर हमको रखना है इस तरीके से और एक सिलाई हम लगा लेंगे और फिर पलटते हुए हमको इस तरब भी देखिए हम टॉप सिलाई लगा लेंगे जिससे की जो हमारी जो चैन है वो देखिए अच्छे से लगके यहाँ पर रेडी हो जाएगी तो यहाँ पर देखिए फ्रेंट्स थोड़ा सा न मेरा धागा यहाँ तूट गया था तो मैं फिर से सिलाई इस पर लगा रहे हूँ तो यह देखिए अब हमने एक सिलाई लगा ली है और इसको पलटते हुए हम टॉप सिलाई लगा लेंगे तो यह देखिए इस तरीके से एक बार पूरा नीचे तक हम टॉप सिलाई लगा के हम रेडी कर लेंगे जिससे की अब ये जो धागे थे वो हमारी chain पे नहीं फसेंगे अब हमको यहाँ पे देखिए दो runner लेना है और एक तरफ से देखिए यहाँ पे हम runner डाल लेंगे और दूसरी side से भी हम एक runner डालके ready कर लेंगे तो बीच सेंटर पे रखते हुए दोनों तरफ हमको 3 इंच पे निशान लगाना ये देखिए इस तरफ भी 3 इंच पे इस तरफ भी 3 इंच पे तो ये बीचो बीच पे जो हमारा ये जो निशान था वो 6 इंच का हो गया है अभी जो पट्टी थी दूसरी वाली उसको इस तरीके से रखके एक तरफ हम जोड लेंगे अभी हमको सिर्फ एक तरफ जोडना है और ये देखिए फिर नाप लीजेगा और दूसरी तरफ भी इस तरीके से जोड लीजेगा पहले तो दूसरी तरफ भी जोड लेंगे और यदि छोटा बड़ा होता है तो थोड़ा सा सिलाई खोलके हम इसको set कर लेंगे फिर बात पे अभी देखिए इस तरीके से मैंने जोड लिया अभी इस तरीके से देखे पिन अप कर लीजेगा एक बार अच्छे से आप देखे पिन अ कर लीजेगा जिससे कि आपको सिलाई लगाने में आसानी हो जाएगी तो ये देखिए जैसे मैं पिन अप कर रही हूँ वैसे हमको यहाँ पे सिलाई लगा लेना है तो ये देखिए पूरा यहाँ पे सिलाई हम लगा लेंगे तो ये देखिए फ्रंस मैंने सिलाई लगा के इसको ready कर लिया है अब उपर की तरफ हमको पहले अभी हम देखे हैंडल लगा के हाँ पर ready करेंगे फिर हम सिलाई लगा के जोड़ेंगे तो तीन इंच ओड़ी और दस इंच लंबी मैंने यहाँ पर देखे पट्टी कट कर ली है कपड़े से और फिर यहाँ पर दो इंच वाले बैल्ट पड़े हुए हैं तो आप ready मैट वाले जो बैल्ट होते हैं उनको भी आप लगा सकते हैं या फिर कपड़े से इस तरीके से पट्टी बीच में बोरी जरूर लगाईएगा जिससे की जो बैल्ट है वो थोड़ी हार्ड बनके ready होगी अब धाई इंच पर यह इस तरीके से निशान लगाना है और यह जो बैल्ट है यहाँ पर हम बीचो बीच पर जोड़ लेंगे देखिए जैसे मैं रखके जोड़ रही हूँ वैसे जोड़ना है यहाँ पर देखिए सिलाई लगा लेंगे और फिर इस तरफ भी हम सिलाई लगा लेंगे तो इस तरी देखिए फ्रेंट्स इस तरीके से यहां पे हमको धीरे-धीरे से लाई लगाना है जिससे की जो सुई है धागा है वो तूटे ना बिल्कुल अराम से हमसे लाई लगाएंगे और बिल्कुल फ्री पे देखिए बेकार कपडों से बेकार ब्लाउस पीस से बेकार शॉपिंग पैक से आपका यह और्गनाइजर घर पे ही बनके रेडी हो जाता है और इस तरीके के जो और्गनाइजर होते हैं तीन सो चार सो रुपे पे आपको मार्केट पे मिलते हैं और बहुत ही जल्दी खराब हो जाते हैं अब यह देखिए फ्रण से यहाँ पे भी कपड़ों को अच्छे से सैट करते हुए मैंने देखिए दोनों तरफ सिलाई लगा ली है अब हमको देखिए एक इंचोड़ी स्वापिंग बैक से पट्टी कट करना है और देखिए यहाँ पे चारू तरफ हम पाइपिंग से पूरा इसको कवर कर लेंगे जहाँ भी धागे वगेरा देखिए यह हैं तो यह देखिए पूरा मैंने इसको पाइपिंग से कवर कर लिया है अब कोई भी धागे वगेरा नहीं निकलेंगे और यह जो बैग है हमारा बोट लंबे टाइम तक चलेगा अब इसको खोल लेते हैं और इसके जो कॉर्नर पाइगा मिलता है और देखिए आप खरीद भी सकते हैं अदि जिनको सिलाई नहीं आती है तो खरीद सकते हैं पर जो मार्केट के जो और्गनाइजर होते हैं बहुत जल्दी खराब हो जाते हैं और यह वाशे वल है बीच में देखिए प्लाश्टिकी बोरी है तो आप इस इस तरीके से यह और्गनाइजर आपका बनके रेडी है अब यहाँ पर देखिए फ्रेंट से मैंने एक कपड़े से पट्टी कट कर ली है बीच में प्लाश्टिकी बोरी है साड़े साथ इंच इसकी लंबाई है और चैन इसकी चोड़ाई है इसी साइच पर मैंने ट्रांस सिलाई लगा लेंगे छोटा सा इडिया है पर आपको देखिए बहुत पसंद आएगा अब टॉप सिलाई हमने लगा ली है अब यहाँ पर देखिए जो दूसरी वाली जो चैन है उसको यह कपड़े पर हमको जोड के रेडी करना है तो इस तरीके से देखिए इसके बीच म मैंने प्लाश्टिकी बोरी रखी है और नीचे अस्तर का कपड़ा है और फिर उपर देखिए बैडशीट का कपड़ा मैंने यूज किया था पुरानी बेकार बैडशीट अब यहाँ पे देखिए दोनों तरफ हमने चैन को जोड लिया है अब यहाँ पे देखिए रनर हम पे डालके रेड़ी कर लिया है और एक तरफ से देखिए चैन को हम लॉक कर लेते हैं जिससे की रनर बाहर ना निकले और इस तरीके से देखिए इसको सीधा करते हुए हम पहले देखिए तीन तरफ से हम सिलाई लगा लेंगे इस तरीके से सैट करते हुए तीन तरफ से हम स पट्टी कट कर सकते हैं दो इंच चोड़ी पट्टी है अब यहां से इस तरीके से देखिए फोल्ड करते हुए हमको जैसे हम ब्लाउस वगेर पे पाइपिंग लगाते हैं तो वैसे हमको इस पे देखिए तीन तरफ हमको पाइपिंग लगा लेना है और फ्रेंड्स मेरा यह जो नीचे के जो कॉर्णर थे उनको हम कट कर देंगे और यहां पर देखिए एक सिलाई लगा लेंगे तो चोटा सा यहां पर हमारा देखिए पाउज बनके रेडी हो जाता है तो मैं अभी आपको देखिए एक पाउज में बना के दिखा रही हूं जैसे मैं एक इसको फिनिश कर लिया है अब इसका यूज मैं आपको बता देती हूं तो इस तरीके के और भी पाउज आप बना लीजेगा मैं एक ही बना के आपको दिखा रही हूं तो यह देखिए इस पे जो बच्चों की ज्वेलरी होती है आप उसको स्टोर कर सकते हैं छोटी छोटी अलग-अलग चीजें आप इस टोर करके रख सकते हैं अभी मैंने एक ही बनाया है आप देखिए मार्केट से इस तरीके के पांच शे बैग आप जो मार्केट वाला जो हम और्गनाईजर लाते हैं उस पे पांच शे बैग होते हैं इस तरीके के तो आप इस तरीके के अच्छे पाउज आपके अराम से आ जाएंगे एक की ऊपर आप एक इसको इस्टोर करके इस तरीके से रख सकते हैं अलग-अलग पाउज पे अलग-अलग चीजें आपके इस्टोर हो जाएंगी उमीद करती हूं कि आज की दोनों आइडिया आपको पसंद आये होंगे वीड आपके वीडियो में